जी पूर्णिमा जी, देखिए मैं इंजरी या ट्रॉमा या एक्सीडेंट्स जो इंजरी कर, करते हैं उसको मैं इस शताब्दी की महामारी बोलता हूँ कि ये injury is an epidemic of twenty first century और इसमें हम सबका दायित्व तो है कि किस तरह से इसकी देखभाल को इम्प्रूव किया जा सकता है, उसमें कुछ गुणवत्ता लाई जा सकती है।
जी। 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 जी।
अगर आप भारत में देखें, डेढ़ बिलियन हमारे यहाँ पॉपुलेशन है, 1.4 कह लीजिए, 1.3 कह लीजिए, भी हो जाएगी बहुत जल्दी ही, शीघ्र ही।
जी।
और उसमें अगर देखें तो अपूर्ण आवश्यकता है लोगों के, क्या उनको चाहिए।
जी।
तो आप समझिए कि कोविड जो महामारी आई 2020 में, वो तो एक बार आई और अब चली जा रही है, लेकिन ये जो इंजरी है ये तो बराबर बनी हुई और बनी रहेगी।
जी।
हमने 2020 में देखा जब लॉकडाउन लगे तो सड़क हादसों में एकाएक गिरावट आ गई, लेकिन अब लॉकडाउन तो हर वक्त नहीं लग सकता।
जी। जी।
तो आसमान हमारा साफ हो गया, प्रदूषण भी कम हो गया। आए दिन हम सुनते हैं एक मिनी बस 24 लोगों को, यात्रियों को लेके जा रही थी और कहीं नदी में गिर गई कि पहाड़ से नीचे खाई में गिर गई, 24 लोगों की मृत्यु हो गई। और अगर आप भारत को देखें तो भारत सातवां ऐसा देश है दुनिया का जिन, जिसके पास भूमि सातवें नंबर पे आती है ऑस्ट्रेलिया के बाद।
जी।
उससे पहले रशिया है, कनाडा है, चीन है, अमेरिका है, ब्राजील है। और हमारी जैसे जन, जनसंख्या मैंने बताई, 28 हमारे पास राज्य हैं, 9 यूनियन टेरिटरीज हैं।
जी।
और हाल में पिछले 2-3 दशकों में हमारा जो सड़क का नेटवर्क है, कनेक्टिविटी है, वो बेहतर हुई है, मॉडर्नाइज हुई है, लेकिन उसके साथ समस्याएं भी आई हैं।
जी।
हमारे सड़कों पे जितने प्रकार के रोड यूजर्स होते हैं, जो सड़क का इस्तेमाल करते हैं, वो सबसे अधिक हैं भारत में।
जी।
कुछ और एशियन कंट्रीज में भी हो सकते हैं, पाकिस्तान में हो सकते हैं, बांग्लादेश में भी हो सकते हैं।
जी।
और जो आपने अभी एक मेरे को स्टोरी भेजी थी कि साहब हमारे जो हाईवेज हैं वो डेढ़ परसेंट हैं, लेकिन सड़क हादसों में मृत्यु का सत्ताईस, एक तिहाई लोगों के वो कारण बनते हैं।
जी।
और उसका बड़ा कारण ये है कि हाईवेज पे स्पीड होती है, शहरों में स्पीड नहीं होती है, लेकिन फिर भी हमारे शहरों में बहुत लोगों की जान जाती है।
जी।
दिल्ली में ही लगभग 2000 लोगों की जान प्रतिवर्ष चली जाती है सड़क हादसों में, केवल सड़क हादसों में।
जी।
बहत्तर प्रतिशत जो हमारे यहाँ वाहन है हमारी सड़कों पे, वो दोपहिया वाहन है, वो, वो चौपहिया वाहन नहीं है। जैसे आपने ठीक कहा कि भारत में अगर सारी वाहनों का आप लें नंबर लें तो दो प्रतिशत होता है दुनिया में अगर आप देखें। अमेरिका के मुकाबले हमारे यहाँ वाहनों की संख्या बहुत कम है, चौपहिया वाहन की संख्या तो बहुत ही कम है। अब आप देखिए सर्दी आ रही है, दिसंबर में फॉग हो जाएगा, रोज सुनने में आएगा कि आज यमुना एक्सप्रेस वे पे इतने हादसे हो गए, इतने लोगों की मृत्यु हो गई। उसके बाद भारत का 60% जो भूगोल है वो हमारे जो भूकंप आते हैं उनसे प्रभावित हो सकता है, चाहे वो उत्तराखंड हो, कश्मीर हो, नॉर्थ ईस्ट हो।
जी। जी।
गुजरात में हमने भूकंप इतना देखा जो भुज में आया था, लाटूर में देखा हमने महाराष्ट्र में, उसमें बहुत लोगों की जान जाती है।
जी।
फिर उसके अलावा हमारे यहाँ जो ट्रेन का, रेलगाड़ी का जो नेटवर्क है दुनिया में, मैं समझता हूँ दूसरे नंबर पे आता है। इतना बड़ा ट्रेन का नंबर ये नेटवर्क है।
जी।
और सड़क हमने बहुत ही भीषण रेल हादसे भी देखे हैं जिनमें सैकड़ों लोगों की जान जाती है। आपको याद होगा 2018 में दशहरे वाले दिन लोग रावण का एफिजी बर्निंग देख रहे थे अमृतसर में और ट्रैक पे खड़े हुए थे और ट्रेन तेजी से आई, अंधेरा था, दिखे नहीं, और बासठ लोगों की लगभग उसमें मृत्यु हो गई थी। और ऐसे ऐसे सीन हमको देखने को मिले, लोगों के कटे हुए शरीर के हिस्से जो आप देख भी नहीं सकते जिनको।
बिल्कुल।
उसके अलावा अगर आप देखें सुनामी आई, हिमालयन सुनामी जो आप कहते हैं, प्रकृति के द्वारा जो आ, हम लोगों ने डिफॉरेस्टेशन किया है, पेड़ काटे हैं पहाड़ों में, उससे जो सुनामी आई, हिमालयन सुनामी जिसे हमने नाम दिया 2013 में या 14 में आई थी, उसमें पता नहीं लगा कितने लोग बह गए, कितनी प्रॉपर्टी का नुकसान हुआ, कितने लोगों के घर बाहर उजड़ गए।
जी। जी।
ये 2013 की बात है। फिर आखिरी अर्थक्वेक जो भीषण आया था वो नेपाल में उसका एपिसेंटर था 2015 में। और उसके बाद आए दिन हम ये हादसे देखते हैं कि हमारे एनटीपीसी के एक प्लांट में आ, आ, हादसा हो गया था, उसमें 30 लोगों की जान चली गई थी। और उसके अलावा आए दिन हम सुनते हैं कभी बावन लोग, एक बस गिरी और उसमें बावन लोगों की मृत्यु हो गई, 52 पीपल डाइड। और number of people die in these. फिर अनसेफ वर्क एनवायरनमेंट हमारे यहाँ देखिए, अभी हाल में ही कोई बच्चा कहीं उसमें ड्रेन में गिर जाता है, उसकी मृत्यु हो जाती है। और इसके अलावा रेलवे ट्रैक पे जो डेथ्स होती हैं लगातार होती हैं, ऐसा नहीं है कि रुक गई हैं वो। और ये बस हादसे, सड़क हादसे आप अनगिनत। फिर हर वर्ष हमारे यहाँ बाढ़ आती है, हर पूरे भारत में, नॉर्थ ईस्ट में देख लीजिए ब्रह्मपुत्र की है, या इस बार भी बाढ़ आई थी, और बाढ़ में ही पिछले आप चौंसठ वर्षों में लगभग एक लाख लोगों की जान गई है बाढ़ की वजह से। बंबई में हर वर्ष देखिए बरसात के मौसम में कोई ना कोई बिल्डिंग कोलैप्स हो जाता है, उसमें लोगों की जान चली जाती है। अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग कोलैप्स हो जाता है, उसमें लोगों की जान चली जाती है। उसके अलावा टेररिज्म जो आतंकवाद है वो मौजूद है, बॉम्ब ब्लास्ट हो जाते हैं, और आप ये देखिए कि उसमें कितने लोगों की जान जाती है। मैंने तो बहुत सारे बॉम्ब ब्लास्ट के केसेस दिल्ली में, अभी तो पिछले आठ वर्षों से काफी गनीमत है कि इनमें कमी आई है बहुत। पिछले अगर आप याद करें उन 2019 में 35 लोगों की मृत्यु हो गई थी, बस गिरी थी खड्ड में जम्मू कश्मीर में। फिर अभी हाल में साइरस मिस्त्री का जब एक्सीडेंट हुआ तो बहुत चर्चा हुई एक्सीडेंट्स की, पीछे की सीट पर सीट बेल्ट जो है वो, फिर फिर टेररिस्ट अटैक में आप देखिए हमारे उरी में हमारे सत्रह जवानों की मृत्यु हुई, पुलवामा में पचास सीआरपीएफ जवान, और उसके अलावा जो युद्ध होते रहते हैं, फिर नक्सलाइट जो मारते हैं लोगों को, गढ़चिरौली और ये जितने भी नक्सलाइट, गलवान वैली में हमारे जवानों की मृत्यु हुई।
जी। जी।
तो ये कुल मिला के एक बहुत बड़ा ये मुद्दा है जो ह्यूमन ट्रेजेडी, जो त्रासदी को का जो हिस्सा है ये, और इसमें लोगों की जान तो जाती ही है, लिम्ब जो हमारे हाथ पैर चले जाते हैं, परमानेंट डिसेबिलिटी जाती है।
जी।
और अभी देखिए रशिया यूक्रेन वॉर चल रही है पिछले लगभग एक वर्ष से, कोई अभी तक दिख नहीं रहा कोई कि आगे इसका अंत कब होगा। तो अभी जिस तरह से ये साइरस मिस्त्री की हुई तो बड़ा चर्चा हुआ, लेकिन आमतौर से जो होती है उसमें तो कोई चर्चा भी नहीं होती। तो जो ट्रॉमा है, इंजरी है, हादसे हैं, एक्सीडेंट, ये हमारी जीडीपी का तीन प्रतिशत इन पे वो चला जाता है, इसकी जो कीमत है भारत में।
जी।
ती, तीसरा कारण है ये मृत्यु का सभी उम्र में अगर हम देखें, और अगर आप डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से अगर देखेंगे तो अठासी प्रतिशत जो रोड ट्रैफिक इंजरीज और डेथ्स हैं वो विकासशील देशों में हैं।
जी। जी।
विकसित देशों ने इस पर काबू पा लिया है काफी हद तक, विकासशील देशों में है। और डब्ल्यू एच ओ के अगर रीजन देखें, साउथ ईस्ट एशिया रीजन में सबसे अधिक होता है, जिसमें भारत भी आता है, और लगभग छह मिलियन लोगों की मृत्यु हादसों की वजह से पूरी दुनिया में होती है। भारत में इसका जो, और अगर आप देखें ट्रॉमा डेथ्स एक्चुअली कैंसर और हार्ट डिजीज से बढ़ जाते, इससे भी ज्यादा हैं, क्योंकि ये डिजीज ऑफ द यंग है ये। आप देखिए पन, एक वर्ष से लेके और चवालीस वर्ष तक के लोगों में ज्यादा असर करता है, पुरुषों को ज्यादा मारता है महिलाओं के मुकाबले, क्योंकि काम पे वही लोग निकलते हैं मोटर टू व्हीलर पे, दोपहिया वाहन पे।
जी।
तो हम कहते हैं कि हमारी कितने वर्ष हमारी जिंदगी के इसकी वजह से समाप्त हो गए, years of productive life lost इन हादसों की वजह से, उनकी संख्या इंजरी जो की वजह से जो जाते हैं, years of productive life loss, cancer और हार्ट डिजीज को मिला दीजिए उससे भी अधिक है, चालीस इकतालीस फीसदी है, जबकि हार्ट डिजीज से लगभग सोलह प्रतिशत और कैंसर से लगभग अठारह प्रतिशत इतने लोग years of productive life loss होते हैं। अच्छा, विकसित देशों में देख लीजिए, जब हम कहते हैं प्रति एक लाख कितने लोगों की मृत्यु होती है सड़क हादसों में, विकसित देशों में ये होती फिगर है छह से पंद्रह के बीच में, और हमारे यहाँ क्या ये फिगर है, आप समझिए तीस एक लाख में तीस लोगों की मृत्यु हो जाती है और लगभग चार हजार लोग हर प्रतिदिन दुनिया की सड़कों पर मृत्यु होती है और मिलियंस ऑफ पीपल को हादसे में चोट लगती है, जिसमें बच्चे भी हैं, पैदल भी हैं, साइकिल सवार भी हैं, बुजुर्ग लोग भी हैं, और बुजुर्ग और बच्चे, महिलाएं सबसे ज्यादा वल्नरेबल हैं रोड रोड पे।
जी। हम्म।
और किसी मैंने कहा विकसित देशों ने इस पर काफी हद तक काबू पा लिया है, लेकिन भारत में अभी भी दो लाख लोगों की लगभग मृत्यु प्रतिवर्ष होती है।
जी।
और ये तो तब है जब आप देखिए कि हमारे पास कितने वाहन हैं, ऑटोमोबाइल्स की संख्या बहुत कम है दुनिया के और देशों के मुकाबले।
जी।
तो आप समझिए, आपने हेड इंजरी के बारे में एक प्रश्न डाला था, अट्ठानवे लोगों की मृत्यु प्रतिदिन, जो लोग मोटरसाइकिल का इस्तेमाल कर रहे हैं, हमारी सड़कों पे जा रहे हैं, प्रतिदिन इनकी मृत्यु होती है हमारी सड़कों पे।
बिल्कुल।
और आप समझ सकते हैं सौ लोग, यंग लाइव्स इस क्यों चली जाती हैं?
जी।
क्योंकि सिर पे हेलमेट नहीं है, बांधा नहीं है, हेलमेट है तो बांधा नहीं है, पहले हेलमेट है ही नहीं, है तो बांधा नहीं है, गाड़ी में सीट बेल्ट है, लगाई नहीं है।
जी।
तो लगभग प्रतिवर्ष सात परसेंट लोगों की जो मृत्यु है बढ़ जाती है आ, हमारी सड़कों पे। रेल रोड एक्सीडेंट्स में बराबर मृत्यु हो रही है हमारे यहाँ, उसमें भी बहुत है। और जो तीन राज्य सबसे अग्रणी है इसमें, उसमें तमिलनाडु है, महाराष्ट्र है, उत्तर प्रदेश है। ये तीन मिला के काफी संख्या हो जाती है सड़क हादसों में जिनकी मृत्यु होती है। और आप देखिए रोड डेथ्स जो अ, उन 2019 में देखिए, 2020 में देखिए, थोड़ी सी कम हुई थी 2020 में कोविड की वजह से, क्योंकि लॉकडाउन वगैरह लग रहे थे, लेकिन 2021 में फिर बढ़ गई। 2021 में ये हो गई 1,73,000, लगभग 1,74,000 लोगों की मृत्यु हुई। और हर मृत्यु जिसकी होती है उसके पीछे 10 से 20 गुना लोगों की को चोट लगती है, जो अस्पताल में जिनको इलाज चाहिए। अब आप देखिए कि यदि आ, मेरे को हार्ट डिजीज हो जाती है, मेरे पे अगर साधन नहीं है तो मैं इलाज नहीं कराऊं कराऊंगा, ये मेरी मर्जी है।
जी।
कैंसर में भी मैं कहता हूं मैं नहीं कराता इलाज, लेकिन सड़क हादसों में जब आपको चोट लगती है आपको इलाज कराना ही पड़ता है। तो ये हादसे ऋण लेने का दोनों रूरल हमारे गांव में भी और शहरों में एक ऋण लेने का बड़ा कारण है लोगों की इसमें।
बिल्कुल।
और जैसे आपने ठीक कहा कि भारत में यदि मैं अब किसी सड़क हादसे में मुझे चोट लगती है तो मेरे मरने की संभावना 5 में से 1 है, और यही अमेरिका में 69 में से 1 है। तो आप समझ सकते हैं कि वहां पूरा जो सिस्टम है ट्रॉमा को मैनेज करने का वो बड़ा सक्षम है, जिसमें
जी। पर ऐसा क्यों है Doctor कि भारत में जो है वो ज्यादा संभावना है मर, मर, किसी की जान जाने की, लेकिन अमेरिका में इतनी कम है? ऐसा क्यों? क्या पूरा उनका इकोसिस्टम है, किस तरह से मदद पहुंचती है, क्या रोड रूल्स का पालन ज्यादा सख्ती से होता है, क्या लोगों में अवेयरनेस ज्यादा है?
सिस्टम बिल्कुल आपने ठीक कहा। एक सबसे बड़ा कारण है कि सड़क हादसे पहले तो अब आप अमेरिका का देखिए, उनकी पॉपुलेशन हमसे एक तिहाई है। आप देखिए व्हीकल जो उनके यहाँ हैं हमारे यहाँ से कई गुना ज्यादा हैं।
जी।
हमारे यहाँ या सात अगर सात करोड़ है तो वहां उनचास करोड़ व्हीकल्स हैं।
जी।
सड़क हादसे हमारे यहाँ मुश्किल से चार लाख सवा चार लाख होते हैं, वहां पे चौसठ लाख होते हैं। और हमारे यहाँ सड़क हादसों में जो मृत्यु है वो दो लाख है, उनके यहाँ चालीस बयालीस हजार है।
जी।
फिर जो चोट लगती है लोगों को, उनके यहाँ उनतीस लाख लोगों को चोट लगती है, हमारे यहाँ मुश्किल से पांच लाख लोगों को चोट लगती है।
जी।
लेकिन उसका अनुपात देखिए आप, सड़क हादसे हुए लगभग सवा चार लाख और चोट लगी उतने ही लोगों को। तो हमारे यहाँ जो चोट लगने की जो प्रोपोर्शन है, अनुपात है, बहुत ज्यादा है, इसीलिए मृत्यु भी होती है। और वहां पे फिर जैसे ही सड़क हादसा हुआ, रेस्क्यू बहुत प्रॉम्प्टली बहुत जल्दी से हो जाता है, एम्बुलेंस सर्विस बहुत अच्छी है, प्री हॉस्पिटल केयर जिसे बोलते हैं, वो बहुत सक्षम है वहां पे, तो फटाफट उसको इमरजेंसी में ले जाया जाता है एम्बुलेंस के द्वारा।
जी। जी।
वहां पे इमरजेंसी में बहुत एफिशिएंट इलाज हो जाता है। हमारे यहाँ इसको सारे को हम बोलते हैं ट्रॉमा सिस्टम, और ये ट्रॉमा सिस्टम हमारे यहाँ अभी तक अच्छे से विकसित नहीं हुआ है।
जी। हम्म।
यही कारण है कि हमारे यहाँ मृत्यु दर अत्यधिक है।
जी।
और विकसित देशों के मुकाबले। और इसमें देखिए कॉमर्शियल व्हीकल्स भी जिम्मेदार हैं, बाकी व्हीकल्स भी जिम्मेदार हैं। और अगर शहरों का आप पैटर्न देखें तो मुंबई में सबसे ज्यादा होती है सड़क हादसों में मृत्यु, दिल्ली में उसके बाद है, फिर उसके बाद चेन्नई में है, फिर पुणे में है।
जी।
इस तरह से मृत्यु होती है। अब आप शहरों में तो मृत्यु इसलिए कम होती है क्योंकि स्पीड नहीं हो पाती है, इतना डेंसिटी ऑफ ट्रैफिक है। तो अगर आप सब कुल मिला के देखें तो रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स भारत में क्यों इसकी हम चर्चा करते हैं या दुनिया में चर्चा होती है इसकी, 25% मृत्यु होती है सड़क हादसों में सारी मिलाकर के।
जी।
उसके बाद भारत में यही अनुपात है, ये परसेंटेज है, प्रतिशत है, ये 40% हो जाता है। इसके अलावा सड़क हादसों के अलावा जो हमारे कार्यस्थल पे जो एक्सीडेंट होते हैं, हर 5 मिनट में एक व्यक्ति की मृत्यु होती है।
जी।
टेररिज्म, लो इंटेंसिटी वॉर जो हमारी सेना लड़ती है, हमारे जवान लड़ते हैं, और फिर कम्युनल राइट्स आपने देखे, 50-52 लोगों की मृत्यु हो गई थी दिल्ली राइट्स में 2020 में। तो आप देखिए इंजरी एक जेनोसाइड है, साइलेंट, जिसे हम लोग पहचानने से इनकार करते रहते हैं और इसके लिए बहुत कार्य करना बाकी है। इसमें WHO और यूनाइटेड नेशंस 2011 में डिकेड ऑफ रोड सेफ्टी लेके आए थे 11 से 20 तक, और उनका उसमें ये एक लक्ष्य था कि हम सड़क हादसों में कमी लाएंगे, सड़क हादसों में मृत्यु दर कम करेंगे करीब 50%। लेकिन मुझे नहीं लगता वो हमने प्राप्त किया है, कहीं पे भी दुनिया में वो प्राप्त नहीं हो पाया है। और आज आप अगर देखें नंबर 9 पोजीशन पे था road traffic injuries disability adjusted life year lost में 1999 में, और अब ये नंबर 3 पोजीशन पे आ गया है। इससे ऊपर केवल दिल की बीमारियां हैं और मेंटल Health, मानसिक बीमारियां हैं, उसके बाद इंजरी, बाकी इन्फेक्शंस वगैरह सब इससे नीचे आते हैं, चाहे वो किसी प्रकार के भी इन्फेक्शन।
जी।
तो एक बड़ा गैप है हमारे यहाँ, क्या चीज हमें चाहिए और कितनी उपलब्ध है, सप्लाई और डिमांड में बहुत गैप है भारत में।
जी।
मैग्नीट्यूड को जो हमारा जो इंजरी का मैग्नीट्यूड है उसे देखते हुए बहुत गैप है। तो भारत सरकार ने इसमें कुछ कदम उठाए हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि गोल्डन क्वाड्रिलेटरल में pre hospital care ambulance service देंगे रूरल अर्बन एरियाज में, और कुछ राज्यों में ये शुरू भी हुई है जिसमें आउटसोर्स किया हुआ है एम्बुलेंस सर्विस को।
जी।
लेकिन अभी भी इसमें हमें बहुत दूर जाना है और इसी को लक्ष्य को देखते हुए आज क्या है, एक तो AIIMS के साथ जो TraumaCentre बना वो चल रहा है। इसके अलावा जितने भी नए संस्थान अब बन रहे हैं AIIMS की तर्ज पे, उनमें सब में ट्रॉमा को एक फोकस दिया हुआ है।
जी।
और इसकी इसकी वजह से अच्छा फिर मैस कैजुअल्टी इंसिडेंट्स होते रहते हैं।
जी।
अभी तो भाग्यवश कम हो गए हैं जब से ये सरकार बनी है, भारत सरकार मोदी जी की, जिसमें सड़क इसमें जो टेररिज्म और जो टेररिस्ट हादसे होते थे, हमने तो कितने ब्लास्ट दिल्ली में देखे हैं, हाई कोर्ट में सरोजनी नगर में हुआ, गोविंदपुरी में हुआ और एट विल होते थे।
जी, जी। जी, बिल्कुल। सीरियल ब्लास्ट हुए थे दिल्ली में, हम बिल्कुल अ, मैं आपसे इन
फिर 26/11 हमने देखा, बम्बई में 26/11 देखा हमने।
जी।
तो ये इनमें कमी अवश्य आई है और जो हम डब्ल्यू एच ओ और यूनाइटेड नेशंस का 2011 का जो रेजोल्यूशन था, उसमें बहुत सारे पिलर्स थे। पांच पिलर्स उन्होंने बनाए थे। एक पिलर एक था रोड सेफ्टी मैनेजमेंट पे काम होगा, दूसरा था इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम होगा, जैसे हाईवेज वगैरह, सड़कों को किस तरह से सुरक्षित रखना है, व्हीकल्स को कैसे सेफ, तो हमारे यहाँ इतनी पुरानी पुरानी व्हीकल्स, तो उनकी भी सेफ्टी का इश्यू आता है।
जी।
फिर रोड यूजर बिहेवियर एक बहुत बड़ा मुद्दा है भारत में, पार्किंग पे ज़्यादा देते हैं लोग एक दूसरे को।
जी। जी, मैं इसी पर आपसे बात करना चाहूँगी कि जो
और उसके बाद जो पांचवा पिलर है वो ट्रॉमा, एक बार हादसा हो गया, चोट लग गई, उसके बाद जो केयर मिलती है चोट लगे हुए व्यक्ति को, तो वो उस पर वो भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है हमारे देश में।
जी, आपने जी। हुँ। जी, तो अ, चोट लगने के बाद जो केयर मिलती है अ, आपने पॉलिसी लेवल पे बात की, आपने अ, अगर हम बात करें क्योंकि आप हमें समझा रहे थे कि अमेरिका से हमारा किस तरह से पूरा सिस्टम डिफरेंट है। अगर कोई ट्रॉमा होता है, कोई रो रोड एक्सीडेंट होता है, कोई इंजरी होती है, तो ऐसे में वहाँ का रिस्पॉन्स सिस्टम क्या है और भारत का रिस्पॉन्स सिस्टम क्या है? अगर हम सॉल्यूशंस की बात करें तो पॉलिसी लेवल पर हमारे यहाँ किस तरह के बदलाव लाए जाने की ज़रूरत है, किस तरह के अ, इंटरवेंशंस की ज़रूरत है, किस तरह क्या इम्प्लीमेंट किया जाए और बहुत एग्रेसिवली इम्प्लीमेंट किया जाए जिससे कि अ, जब कोई एक्सीडेंट होता है तो उसमें मौतों की जो संख्या है उसे कम किया जा सके। क्योंकि भारत में ये कहा जा रहा है कि जो हादसों में जो मौतें होती हैं, खासतौर सड़क हादसों में, उसका जो प्रतिशत है साल दर साल बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है।
बिल्कुल, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है और इसमें यदि आप देखें कि वहाँ पे जो रिस्पॉन्स टाइम है, हादसा हुआ और 9/11 को, जैसे अमेरिका का ले लें आप उदाहरण, 9/11 किसी ने रिंग कर फोन कर दिया, 6 मिनट में, 7 मिनट में, 8 मिनट में, 5 मिनट में एम्बुलेंस पहुंच जाएगी हादसे के स्थान पे।
जी। जी। जी, जी।
तो एक तो ये बड़ा फर्क है। फिर वहां से वो लेके उनको तुरंत जो पास का अस्पताल, जो भी डेजिग्नेटेड हॉस्पिटल होगा वहां पे पहुंच जाएगी और अस्पताल की जो इमरजेंसी डिपार्टमेंट है वो तैयार है, उनको इंफॉर्मेशन हो जाती है, प्री हॉस्पिटल नोटिफिकेशन हो जाता है। तो ये ट्रॉमा सिस्टम का हिस्सा है कि एम्बुलेंस पहुंच गई आपके पाँच सात मिनट में, लेके वो इमरजेंसी गई, रास्ते में उन्होंने वहां पे सूचना दे दी कि हम ला रहे हैं इस, इस तरह से, तैयार हो जाती है टीम और कुछ ना कुछ वो अंदाज दे देते हैं कि इस रोगी की क्या हालत है।
जी।
भारत में ये प्री हॉस्पिटल केयर अभी समान रूप से हर जगह नहीं है विकसित, तो ये एक बहुत बड़ा प्रश्न है हमारे यहाँ जो इसका समाधान करना है। दिल्ली में भी अगर आप देखें, कोई एम्बुलेंस, जो कैट्स की एम्बुलेंसेज हैं, अभी भी स्वतः लोग ज्यादा आते हैं हादसों के बाद, एम्बुलेंस से केवल 15-20% लोग ही आ, आए, आते हैं अस्पताल।
जी।
तो आप समझ सकते हैं। अच्छा ठीक है, बड़े हादसे हुए, कोई बम ब्लास्ट हुआ, उसमें तो पुलिस कंट्रोल रूम वैन्स हैं, वो ले आती हैं।
जी।
आम हादसों में भी वो पीसीआर वैन लाती है दिल्ली में, लेकिन पीसीआर तो हर जगह नहीं है, हर शहर में नहीं है, तो एम्बुलेंस सर्विस पे ही निर्भर करना पड़ेगा, या लोग फिर खुद अपनी कोई निकटजन है या स्वयं अपना थ्री व्हीलर किया आ गए। तो अभी भी लोग प्राइवेट गाड़ी में, प्राइवेट थ्री व्हीलर में लोगों को लेके आते हैं। और आपने जब बम्बई में हादसा हुआ था 26/11, तो आपने देखा होगा किस किस तरह से लोगों को मोटरसाइकिल पे लोग ऐसे लटका के ले जा रहे थे अस्पताल। तो अभी इसमें हमें काफी सुधार लाना है, जो प्री हॉस्पिटल हमारी जो रेस्क्यू है और प्री हॉस्पिटल जो केयर है उसमें, और हमारा जो इसमें सिद्धांत है भारत के लिए और ज्यादातर जगहों पे कि आप तुरंत रोगी को लेके जितनी जल्दी है इमरजेंसी जो भी, अब दिल्ली खासतौर से मैं दिल्ली का उदाहरण इसलिए दे रहा हूं कि हम दिल्ली में बैठे, गुड़गांव में बैठे, क्योंकि दिल्ली को 8 भौगोलिक, भौगोलिक विभागों में बांटा गया है।
जी।
उनको हर जोन का अपना अस्पताल है।
जी।
एक जोन में ईस्ट, लाइक ईस्ट दिल्ली में जीटीबी हॉस्पिटल होगा, या उत्तर पूर्वी दिल्ली, उत्तर पूर्वी दिल्ली में एलएनजेपी होगा, इधर साउथ दिल्ली में आरएमएल होगा या और दूसरे अस्पताल होंगे। साउथ दिल्ली के लिए AIIMS हो गया, सफदरजंग हो गया। तो ये डेजिग्नेटेड हॉस्पिटल्स हैं। तो दिल्ली में तो फिर भी बहुत, मैं कहूँगा ठीक ठाक है, पीसीआर वैन 15 से 20 मिनट में रोगी को हमारे पास ले आती है।
जी।
5-6 मिनट में तो नहीं, लेकिन हाँ 15 से 20 मिनट, जो बहुत मैं अच्छा मानता हूँ, और उसकी वजह से बहुत लोगों की जान बच जाती है। तो पीसीआर दिल्ली में अच्छा काम कर रही है। बाकी राज्यों में कुछ एम्बुलेंस सर्विस शुरू हुई है, कोई 18 राज्यों में, अब वो हादसों के लिए नहीं शुरू हुई एंबुलेंस, वो हमारी जो गर्भवती महिलाएं हैं उनके लिए शुरू हुई है वो, तो इसलिए हादसों को भी वो ले जाते हैं, लेकिन अभी भी उसमें काफी हमें गैप है, कितने लोगों को कितनी एफिशिएंटली ले जाएं, तो ये एक बड़ा प्रश्न है।
जी।
दूसरे, लोग देखते हैं एक्सीडेंट के तमाशा देखते हैं, कोई उसमें मदद नहीं करता। जो गुड समैरिटन लॉ जो सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है, आप ले जाइए, आप इमरजेंसी में छोड़ दीजिए, आपसे कोई प्रश्न नहीं किया जाएगा, आप अपना नाम भी ना बताना चाहें, टेलीफोन नहीं देना चाहें, मत दीजिए, लेकिन रोगी को जिसको आघात लगा है उसको आप अस्पताल तक पहुंचा दें। तो ये भी सुप्रीम कोर्ट का आदेश है। तो लोगों को, और करते भी हैं लोग मदद, ऐसा नहीं है कि कोई भी नहीं करता, लेकिन उसमें बहुत अभी इम्प्रूवमेंट की बहुत गुंजाइश है उसमें। और सभी अस्पतालों में समानांतर तौर पे उस तरह की सुविधाएं नहीं है उपलब्ध जो होनी चाहिए।
जी।
वहाँ पे इमरजेंसी में जो ट्रेंड डॉक्टर्स नहीं होंगे, नर्सेज नहीं होंगे, तो वो भी एक जो हमारे दूर दराज के एरियाज हैं वहाँ पे वो भी एक समस्या है।
जी।
और लेकिन शहरों में तो फिर भी काफी ठीक ठाक हो जाता है उपचार, लेकिन दूर दराज के इलाकों में अभी भी, अब जैसे मान लीजिए हिमाचल में एक बस गिरी खड्ड में, इस समय गिर गई आठ बजे नौ बजे, अब अंधेरे में तो रेस्क्यू होगा नहीं, तो रेस्क्यू तो नेक्स्ट डे जब सूरज निकलेगा, दिन होगा, तब शुरू होगा।
जी।
तो इसमें मैं बोलता हूँ सेल्फ सिलेक्शन, तो जिसको बचना है वो बच जाएगा, जिसको नहीं बचना है वो नहीं बचेगा, तो उसमें हमारा योगदान नहीं है अभी। लेकिन अब जैसे AIIMS ऋषिकेश बन गया है, काफी उन लोगों ने जागरूकता का अभियान भी चलाया था अभी पीछे अक्टूबर में।
जी।
अभी भी दैनिक जागरण आप देखिए जो अखबार है, उसके माध्यम से हरियाणा में बहुत इस पर जागरूकता अभियान चल रहा है।
जी। हम्म।
लोगों को जो दोपहिया चलाते हैं, मोटरसाइकिल, स्कूटर, उनको ये बताना बहुत आवश्यक है कि हेलमेट आपके अपने हित में है, उसका प्रयोग करना, उसका इस्तेमाल करना, कि उसको लगाएं और उसको बांधें, क्योंकि नहीं बांधेंगे तो हेलमेट तुरंत गिर जाता है जैसे एक्सीडेंट होता है, और फिर आपको हेड इंजरी हो जाती है।
जी।
और अगर हेड इंजरी हो गई तो उसमें आप परमानेंट डिसेबिलिटी हो सकती है, आपका ब्रेन डैमेज हो सकता है, और आप परिवार के लिए भी बोझ बन जाएंगे, देश के लिए भी बोझ बन जाएंगे।
जी।
और काफी लोग इसमें से सीवियर ब्रेन इंजरी के बाद काम पे वापस नहीं जा पाते हैं। ये बहुत बड़ा एक डिसेबिलिटी का कारण है।
जी, आपने कई पहलुओं पर जानकारी दी, आंकड़े बताए और किस तरह से दूसरे देशों में और हमारा रिस्पॉन्स सिस्टम कैसा है, हमें हमारे यहाँ क्या कमी है, किस तरह से रिस्पॉन्स टाइम जो है वो लोग खुद ही, आप कह रहे हैं सिर्फ 15 से 20% है जिनको एम्बुलेंस लाती है, बाकी खुद ही आते हैं। तो ये खुद ही बता, ये ये आंकड़े खुद ही बता रहे हैं हमें कि हमारा जो Health सिस्टम है वो कैसा है। अ, अगर एम्बुलेंस इमीडिएटली नहीं ला रही तो शायद बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है, हो सकता है बहुत खून बह जाए, हो सकता है अ, वो स्थिति है वो हर हर एक मिनट बहुत इंपॉर्टेंट होता है जब कोई हादसा हो जाता है, कोई इंजरी हो जाती है, कोई बड़ा एक्सीडेंट हो जाता है, उसकी जान बचाने में अगर अगर उसको डिले कर दिया जाता है तो, तो इसीलिए शायद ज्यादा जाने जा रही हैं। और अमेरिका में या दूसरे देशों में इमीडिएट रिस्पॉन्स होता है, रिस्पॉन्स टाइम बहुत वहाँ का कम होता है, जबकि हमारे यहाँ तो लोग खुद ही जाते हैं अगर कोई हादसा हो जाता है तो बड़ी प्रतिशत यानी कि करीब 80 से 85% जो है लोग हैं वो खुद ही जा रहे हैं हादसे के बाद, और आसपास भी उस तरह से उतनी मदद जो है उसकी संख्या बढ़ाने की जरूरत है। तो अब जब कोई हादसा होता है तो बहुत सारी बातों का ध्यान रखने के लिए डॉक्टर्स जरूर कहते होंगे कि किस अवस्था में जो है वो जो इंजर्ड है या जिसको एक्यूट इंजरी हुई है, ट्रॉमा हुआ है, उसे कैसे लेकर आए। आप ये ना हो कि उसको चोट और ज्यादा पहुंचा दी जाए। अगर आप जैसे बता रहे हैं कि कोई अटैक हुआ है या टेररिस्ट अटैक हुआ था बॉम्बे में, तो बाइक्स पर लेकर जा रहे हैं, तो हो सकता है कि उसका पॉस्चर आपको कैसा रखना है, उसे स्ट्रेचर पे कैसे लाना है। एम्बुलेंस अगर आसपास नहीं होगी, वो स्थिति ठीक नहीं होगी, तो हो सकता है उस दौरान उसको और चोट लग जाए। मान लीजिए कोई हादसा हुआ, कोई सड़क पर पड़ा है और 1-2 घंटे तक सड़क पर पड़ा है, तो हो सकता है इतना खून बह जाए कि वो उसको बचाने की स्थिति में Doctor ना रहे। अब आपके पास जिस तरह TraumaCentre है AIIMS का, उसको आपने हेड भी किया है, दिल्ली के AIIMS के हेड भी रहे हैं, तो किस अवस्था में ज्यादा प्रतिशत जो है वो मरीज आते हैं, ब्रेन इंजरी होती है, एक्यूट उनको इंजरी होती है, किस तरह की जो स्थिति में Doctor देखते हैं इस तरह के ट्रॉमा केसेस में लोगों को, और फिर डायग्नोस कैसे होता है, कैसे उसका उपचार शुरू होता है?
नहीं, इसमें तो एक बार पेशेंट जीवित अगर इमरजेंसी में आ जाता है, और जैसे आपने कहा हम ट्रॉमा के लिए GoldenHour का एक शब्द इस्तेमाल करते हैं, GoldenHour, कि GoldenHour में अगर पेशेंट आ जाए, GoldenHour क्या होता है?
जी। जी।
हादसे के चोट लगने के एक घंटे के अंदर यदि अस्पताल में रोगी पहुंच जाए तो काफी संभावना है उसकी जान बच जाएगी।
जी।
और जैसे आपने कहा उसको जहां से हादसा हुआ है वहां से कैसे अस्पताल में शिफ्ट करें जिससे दोबारा चोट तो पहले लगी हुई है उसकी वजह से और ज्यादा नुकसान ना हो शरीर को, तो उसमें यही है कि किसी भी रोगी को यदि कहीं रक्तस्राव हो रहा है, और ये देखा है हमने छोटे-छोटे, जैसे साउथ एक्सटेंशन में किसी ने चाकू मार दिया किसी के पैर में, अब वहां पे खून रिस रहा है, किसी ने उस पर प्रेशर बैंडेज नहीं करी, वो कोई भी कर सकता है, कोई कपड़ा लेके, रुमाल लेके, उस पर प्रेशर लगा सकता है, ब्लीडिंग रुक जाएगी उससे।
हम्म। जी।
ये छोटा सा काम है और इससे जान बच जाती है लोगों की। इसी प्रकार से जो हेड इंजरी होती है, बेहोश हो जाता है कोई, तो उससे की सांस नहीं आ रही है, तो दो तीन मिनट का समय है आपके पास, अगर सांस नहीं आएगी तो अगर बच भी जाएगा ऐसा रोगी तो उसका ब्रेन डैमेज हो जाती है, हाइपॉक्सिक ब्रेन डैमेज होते हैं ऑक्सीजन की कमी से।
जी। जी।
तो लोग कर सकते हैं, पेशेंट को आराम से साइड से लिटा दें, जिससे अगर कोई वॉमिटिंग वगैरह भी हो रही है तो वो सांस की नली में नहीं जाए। और फिर उसको पूरा अच्छे से, कोई पैर टूटा है या हड्डी टूटी है तो उसमें इस उसको हम स्प्लिंट बोलते हैं, तो नहीं कुछ भी नहीं है, पास में मान लीजिए कोई डंडी पड़ी है या कोई अखबार है, उसको फोल्ड करके और उसको बांध देंगे तो वो मूव नहीं करेगा, तो खून का रिसाव कम हो जाएगा। तो इस प्रकार से काफी चीजों को आम आदमी भी कर सकते हैं, जिसको हम बेसिक लाइफ सपोर्ट बोलते हैं, जो सिखाया भी जाता है ड्राइवर्स को।
जी।
ऑटोमोबाइल एसोसिएशन है, वो इसमें काफी कार्यरत रहते हैं, सिखाते हैं लोगों को किस तरह से आप लोगों की सांस खोलेंगे, किस तरह से आप रक्त स्राव को रोकेंगे प्रेशर लगा के, टूर्निके बांध के। और कॉम्बैट जो आर्मी का जो जहाँ पे युद्ध होता है या बॉर्डर पे है, वहां पे तो इसका बहुत टूर्निका का बहुत प्रयोग होता है।
जी।
फिर जब एक बार रोगी को ले आते हैं, इमरजेंसी में आ जाता है, तो उस समय एक हम यूज करते हैं शब्द इनिशियल असेसमेंट, जो दो मिनट में करना होता है, एक दो मिनट में ही करना होता है।
जी।
उसमें पेशेंट से अगर हम नाम पूछते हैं और पेशेंट अपना नाम बता देता है और ये भी बोल देता है कि यहाँ मैं, मैं यहाँ था, मेरा ऐसे एक्सीडेंट हो गया, तो उसका मतलब ये है कि उसकी सांस भी ठीक चल रही है, उसका एयरवे भी ठीक है और उसके ब्रेन में ऑक्सीजन भी जा रही है।
जी।
तो हम A B C D E बोलते हैं इसको कि एयरवे, ब्रीदिंग, वेंटिलेशन, सर्कुलेशन माने रक्तस्राव, और उसके बाद अगर नहीं कोई रिस्पॉन्ड करता है तब डिसेबिलिटी की बात आती है। तो ए बी सी हम लोग कहते हैं ट्रॉमा की ए बी सी जो है वो मंत्र ध्यान रखना चाहिए। और चूंकि ज्यादातर सड़क हादसों में ब्लंट ट्रॉमा होता है, जैसे दो तरह के ट्रॉमा हम कहते हैं, blunt trauma, penetrating trauma.
जी।
Blunt तो हो गया सड़क हादसों में होता है, कोई चीज शरीर में घुस गई, चाकू मार दिया या कोई आयरन रॉड घुस गई तो वो पेनिट्रेटिंग ट्रॉमा होता है, या किसी ने बंदूक से गोली मार दी वो पेनिट्रेटिंग ट्रॉमा होता है हाई वेलोसिटी का।
जी। जी, जी।
तो जो ब्लंट ट्रॉमा होता है सड़क हादसों में, स्पाइन ट्रॉमा होने की संभावना होती है, ब्रेन इंजरी होने की संभावना होती है।
जी।
बेसिकली अगर हाई स्पीड, बहुत ज्यादा स्पीड में एक्सीडेंट होता है तो सिर से लेके पैर तक, सामने पीछे कुछ कहीं पे भी शरीर के हिस्से में चोट आ सकती है। तो उसको इनिशियल असेसमेंट में हम लोग जो करते हैं वो पहले पेशेंट की हम लोग देखते हैं कि एयरवे ठीक है कि नहीं, क्योंकि सबसे पहले जो मृत्यु होगी वो एयरवे की वजह से होगी। अगर सांस नली ही रुकी हुई है तो हम खून का स्राव बंद भी कर देंगे तो अभी बचेगा नहीं कोई।
जी।
तो इसलिए पहले ही उसका हम सांस की नली को ठीक कर देखते हैं, अगर वो ठीक है और कोई बातचीत कर रहा है तो इसका मतलब वो सांस आ रही है, और थोड़ी सी बात करता है तो इसका मतलब उनका फेफड़े भी ठीक है, ऑक्सीजन मिल रही है शरीर को।
जी।
तो उसके बाद फिर बाकी इंजरीज का असेसमेंट करते हैं, जिसको हम सेकेंडरी सर्वे बोलते हैं। प्राइमरी सर्वे में लाइफ थ्रेटनिंग इंजरीज को देख लेते हैं, सेकेंडरी सर्वे में फिर बाकी शरीर का परीक्षण कर, करके देख लेते हैं, और फिर उसके बाद जो भी किसी को एक्सरे की जरूरत है, अल्ट्रासाउंड की जरूरत है, सीटी स्कैन की जरूरत है, एमआरआई की जरूरत है, वो सब बाद में करा लिया जाता है।
जी।
लेकिन अगर और साथ में फिर जैसे एयरवे ठीक हो गया, ब्रीदिंग ठीक हो गई, तो उनको फिर आईवी फ्लूइड लगा देते हैं और उसके बाद देखते हैं अगर पेशेंट को उसका रक्तचाप ठीक है, कोई उसको हार्ट रेट ज़्यादा नहीं है, तो इसका मतलब पेशेंट स्टेबल है। यदि रक्तचाप गिर रहा है, ब्लड प्रेशर गिर रहा है और पल्स रेट बढ़ रहा है, तो इसका मतलब अंदर कहीं ब्लीडिंग हो रही है।
जी।
तो उसकी पहचान बहुत जल्दी करना उचित, बहुत शीघ्र करना आवश्यक होता है, क्योंकि ब्लीडिंग से ना मरे। एयरवे ठीक है, ब्रीदिंग ठीक है, लेकिन फिर ब्लीडिंग से मर सकता है। तो वो करते हैं।
जी।
और पहले जैसे एक लीटर हम लोग फ्लूइड वैसे ही दे देते हैं, रिंगर लैक्टेट बोलते हैं उसको, या सलाइन बोलते हैं उसको चढ़ा देते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं देते क्योंकि उससे फिर जो क्लॉटिंग मैकेनिज्म है ब्लड का वो खराब हो जाता है। तो इसको करके, और अगर मेंटेन हो रहा है तो फिर ब्लड की आवश्यकता पड़ती है, ब्लड एंड ब्लड प्रोडक्ट।
जी।
और अगर लिवर इंजरी है, स्प्लीन इंजरी है या लंग्स में अंदर चोट लगी है, तो उसमें रक्तस्राव ज़्यादा होता है, जिसको हम बोलते हैं मैसिव ट्रांसफ्यूजन प्रोटोकॉल। तो अगर चार घंटे में पूरे शरीर का ब्लड जितना होता है पांच लीटर, वो देना पड़ जाए दस यूनिट, तो वो उसको हम मैसिव ट्रांसफ्यूजन बोलते हैं। तो 24 घंटे में अगर पूरा ब्लड वॉल्यूम रिप्लेस कर दें तो वो मैसिव ट्रांसफ्यूजन कहलाता है। तो उसी प्रकार से पेशेंट की आउटकम भी निर्भर करता है फिर उस पर कि ब्लीडिंग हम रोक पाए नहीं रोक पाए।
जी।
उसके लिए हो सकता है इमीडिएटली ओटी ले जाना पड़े पेशेंट को, अगर रक्तचाप नहीं ऊपर आ रहा है, ब्लीडिंग हो रही है, तो तुरंत तो उसको फिर ओटी ले जाते हैं, ऑपरेशन करना पड़ता है पेट खोल के या छाती खोल के, तो ये सब करना पड़ता है।
जी।
और उसके बाद फिर आईसीयू में शिफ्ट कर देते हैं अगर पेशेंट गंभीर होता है। तो रेड एरिया का हम बोलते हैं इन पेशेंट्स को, जो बहुत ही सघन रूप से जिनको इंजरी होती है उनको रेड एरिया में ले जाते हैं, और जो उनसे कम चोट वाले होते हैं उनको येलो एरिया में रखते हैं और जो बिल्कुल वॉकिंग वुंडेड आते हैं उनको येलो ग्रीन एरिया में रखते हैं। लेकिन ये इंटरचेंजेबल होता रहता है कि हमने किसी को लगा कि भाई ये ठीक है पेशेंट येलो में चला गया, लेकिन सडनली देखा उसका रक्तचाप गिर गया तो उसको रेड एरिया में शिफ्ट कर देते हैं और फिर रिससिटेशन शुरू करके और फिर अकॉर्डिंगली उनके जांच की जाती है।
जी।
अब पहले देख लेते हैं क्लिनिकली, फिर अल्ट्रासाउंड किया, सीटी स्कैन किया, और यदि ऑपरेशन की आवश्यकता है तो ओटी ले गए। अगर पेशेंट को केवल हड्डी टूटी है तो वार्ड में शिफ्ट किया, फिर बाद में ऑपरेशन हो जाएगा उसका। और अगर हेड इंजरी है तो न्यूरोसर्जन अपने अंडर में एडमिट करेंगे, अगर हड्डी टूटी है तो ऑर्थोपेडिक्स वाले ले लेंगे, और अगर पेट में या छाती में चोट लगी है तो ट्रॉमा सर्जन जो हमारे टॉर्सो देखते हैं वो लोग अपने अंडर में ले लेते हैं। तो ये एक पूरा ऑर्गेनाइज रहता है और प्रोटोकॉल बना होता है इसमें कि जब पेशेंट आएगा, टर्शरी केयर हॉस्पिटल में इतनी समस्या नहीं होती क्योंकि वहां पे नर्स की जिम्मेदारी तय है, Doctor की तय है कि ये आप अगर तीन चार लोग हैं, एक जना एयरवे देखेगा, एक जना ब्रीदिंग देखेगा, एक जना ब्लीडिंग देखेगा, आईवी लगाएगा, कपड़े काटेगा, देख उसको पेशेंट को एग्जामिन करने के लिए।
जी।
तो ये प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉलाइज्ड केयर इसे हम बोलते हैं और उससे फिर आउटकम्स जो है बेटर हो जाते हैं।
जी। Doctor MC Mishra, आपसे शुरुआत में जो चर्चा हुई थी जिसमें हम दूसरे देशों से कंपैरिजन कर रहे थे, अब अगर हम Health इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें भारत में दूसरे देशों के मुकाबले, चाहे एम्बुलेंस की बात हो, चाहे सपोर्ट स्टाफ की बात हो, चाहे डॉक्टर्स की बात हो, चाहे हॉस्पिटल्स की बात हो, अब क्योंकि हमारे देश में हादसों में मौतों की संख्या और उसका प्रतिशत ज्यादा है दूसरे देशों के मुकाबले, और ये प्रतिशत बढ़ता जा रहा है, जो आंकड़े हमें बता रहे हैं कि साल दर साल हादसों में होने वाली मौतों से का जो प्रतिशत है वो हर साल बढ़ रहा है। अब ऐसे में हम Health इंफ्रास्ट्रक्चर में कितना ध्यान देने की जरूरत है, हर राज्य में और नेशनल लेवल पर, किस तरह से इमरजेंसी रिस्पॉन्स इस केसेस में दिया जाना चाहिए, उसके लिए किस तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर की हमें जरूरत होगी, कितने डॉक्टर्स की प्रतिशत की अगर हम बात करें, नर्सेस की, हॉस्पिटल्स की, एम्बुलेंसेस की, या फिर जो इस तरह की अगर कॉल आती है तो उस पर फटाफट एक्शन ले, पूरा इकोसिस्टम इसको स्ट्रेंथन करने के लिए हमारे यहाँ किस तरह के बदलाव लाए जाने चाहिए?
नहीं, इसमें तो देखिए बदलाव आ रहे हैं, बहुत बदलाव आए भी हैं जो हमने पहले चर्चा कर चुके हैं हम कि राज्यों में कुछ, काफी राज्यों में अब प्री हॉस्पिटल एम्बुलेंस सर्विस है, वहां से रोगी को उठा के वो ला सकते हैं, उसको और सक्षम बनाने की आवश्यकता है।
जी।
जो एम्बुलेंस प्री हॉस्पिटल केयर की जरूर आवश्यकता है उसकी। और जैसे मैंने बताया कि level two, level three TraumaCentres भी डेवलप हो रहे हैं, आइडेंटिफाई हो रहे हैं Highways के अलोंग, तो उसकी भी है। फिर जैसे आपने कई बार नितिन गडकरी को भी सुना होगा, वो हेलीकॉप्टर की भी बात करते हैं।
जी।
खैर अभी हेलीकॉप्टर तो नहीं है भारत में, इन इस तरह के विदेशों में तो हेलीकॉप्टर से भी लोग हॉस्पिटल पहुंचा देते हैं जल्दी से।
जी।
तो इसमें बदलाव तो अभी बहुत होने बाकी हैं, इसमें सुधार की तो बहुत गुंजाइश है पूरे भारत में, क्योंकि हर जगह दूसरे हमारा डिफिकल्ट टेरेन है, हिमाचल है, उत्तराखंड है, कश्मीर है, नॉर्थ ईस्ट है, तो डिफिकल्ट टेरेन की वजह से भी रेस्क्यू ऑपरेशंस में बाधा आती है और उसमें समय लगता है, तो उससे काफ़ी लोगों की जो जान है उस वजह से भी चली जाती है। और इस शहरों में कम से कम मैं समझता हूँ ये सुविधाएं काफ़ी हद तक उपलब्ध हैं आज, और जितने भी नए AIIMS बन रहे हैं सब में ट्रॉमा एंड इमरजेंसी पे फोकस हो रहा है। तो सरकार, भारत सरकार भी कर रही है, राज्य सरकारों को भी इसमें करना पड़ेगा, और सुधार तो जनता को भी लाना पड़ेगा कि देखिए कैंसर होना आपके हाथ में शायद ना हो, किसी को भी हो सकता है। अगर आपको हृदय की बीमारी है, आप अपना डाइट ठीक रखेंगे, व्यायाम करेंगे और अपना लाइफ स्टाइल ठीक रखेंगे तो शायद आपको हार्ट की बीमारी भी उतनी नहीं होगी।
जी।
लेकिन हाथ से तो हम बचा सकते हैं अगर हम सबको थोड़ा सेफ्टी का कंसेप्ट हो भारत में कि भाई सड़क पे जा रहे हैं तो स्पीड लिमिट में रहना है, एल्को शराब पी के गाड़ी नहीं चलानी है, सीट बेल्ट गाड़ियों में लग जाती है, सीट बेल्ट बांधनी है जब भी आप हाईवे पे जा रहे हैं।
हम्म। जी।
इसके अलावा आप दोपहिया वाहन लेके जा रहे हैं तो हेलमेट लगाना है, आपको सिर पे बांधना है उसको। 90% तक हेड इंजरी को बचाया जा सकता है अगर लोग हेलमेट लगा लें और बांध लें जब ये वाहन लेके जा रहे हैं।
जी।
और ये कोई सोचता है मैं अभी पास में ही जाऊंगा और मैं आ जाऊंगा अभी लेकर के, ऐसा हमने देखा है कि लोग गए छोटे से काम के लिए कहीं आसपास और हादसा हुआ, गिरे सड़क पे ही मोटरसाइकिल से, सिर में चोट लगी और मृत्यु हो गई।
जी।
तो ये भी होता है और इसके लिए सभी देश के नागरिकों का भी सहयोग बहुत आवश्यक है। उनके उसके बिना आप अचीव नहीं कर सकते। खाली लॉ नियम बना के, कानून बना के सब कुछ नहीं हो सकता। कानून तो बने हुए हैं, जो यातायात नियम है और जो ट्रैफिक नियम है वो सब बने हुए हैं, लेकिन उसको लोगों को भी समझना पड़ेगा कि ये उनके अपने बचाव के लिए है, ये कोई सरकार को उससे नहीं। आप देखिए, अब हेलमेट कंपलसरी किया था तमिलनाडु में, उसको ऑप्शनल कर दिया वहां की सरकार ने। इसी प्रकार से कई राज्यों में अभी भी हेलमेट कंपलसरी नहीं है। दिल्ली में तो फिर भी काफी एनफोर्समेंट हो जाता है हेलमेट का। बाकी अगर आप दिल्ली के बाहर जाएं, यूपी में जाएं, लोग नहीं लगाते, निकाल लेते हैं। जैसी
जी।
डीएनडी क्रॉस किया, हेलमेट को हाथ में ले लेते हैं। तो लोगों का ये जो एटीट्यूड है, ये जो स्वभाव है, ये ये बदलना पड़ेगा लोगों को, अगर लोगों को अपनी सुरक्षा चाहिए, और नहीं तो फिर ये होता रहेगा और बढ़ते रहेंगे।
जी, यहाँ मैं आपसे दो बातें जानना चाहूंगी। एक तो ये कि जब हम हमारी सड़कों की बात करते हैं और सड़क हादसे जो होते हैं और उसमें कहा जाता है कि हमारी जो नेशनल हाईवे है, जितनी सड़कें हैं उसके मुकाबले में प्रतिशत कम है हमारे NationalHighways का, लेकिन जो दुर्घटनाएं हैं वो उसके कंपैरिजन में सड़कों के मुकाबले Highways पर, हमारे NationalHighways पर ज्यादा होती हैं। अब ऐसे में क्या अगर हम दूसरे देशों से कंपैरिजन करें या हम Health इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो क्या जितने भी हमारे Highways हैं उनके आसपास क्या ऐसा नहीं होना चाहिए कि इस तरह के TraumaCentre काफी पास हो? जितने भी हमारे Highways बन रहे हैं, along the highway we should have a TraumaCentre also. और इसके अलावा जब हम अवेयरनेस की बात करते हैं, दूसरा मेरा ये प्रश्न है कि जब हम अवेयरनेस की बात कर रहे हैं तो जितना हम नियम बनाते हैं, सड़कों को लेके नियम बनाती है सरकार, रोड सेफ्टी के कानून बनाती है, लेकिन साथ ही साथ उसको लेके जो अवेयरनेस क्रिएट की जानी चाहिए, उसके बारे में जो जागरूकता पैदा की जानी चाहिए, जिस तरह हमारे यहाँ, अब आपने इसको एक कहा ये बहुत बड़ा पेंडेमिक है, बहुत बड़ी महामारी है, जो हमारे सड़कों पर हादसे हो रहे हैं या किसी भी तरह से हादसे होते हैं। अब अगर ये बहुत बड़ा समस्या है, एक पब्लिक Health प्रॉब्लम है, पब्लिक Health इशू है, तो ऐसे में इन हादसों से निपटने के लिए हमारी किस तरह की तैयारी होनी चाहिए और साथ ही अवेयरनेस प्रोग्राम, जैसे कि हम जब कोविड महामारी से दुनिया गुजर रही थी तो आप सुनते थे कि कितना एग्रेसिवली अवेयरनेस प्रोग्राम चलाए गए हर जगह। क्यों ना रोड सेफ्टी को लेके भी आप उसके लिए चाहे लोगों पर फाइन लगाएं, उससे नहीं होता, लेकिन उन्हें जब तक जागरूक नहीं करेंगे सोशल Media के माध्यम से, टीवी के माध्यम से, अखबारों के माध्यम से, हम फोन भी करते थे तो हमें कॉलर ट्यून सुनाई देती थी कि मास्क जरूर लगाएं, तो कुछ किसी को भी कॉल कर रहे हैं तो इसी तरह की जो अवेयरनेस, इतना ही एग्रेशन रोड सेफ्टी अवेयरनेस को लेके क्यों नहीं आना चाहिए, सरकार को इस दिशा में क्यों नहीं काम करना चाहिए? और जब ये जो आप नंबर बता रहे हैं और जिस तरह से कैंसर या हार्ट डिजीज से भी ज्यादा संख्या में लोग सड़क हादसों में मरते हैं और प्रतिशत बढ़ता जा रहा है, और तो ऐसे में अवेयरनेस प्रोग्राम को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि Health अवेयरनेस की तो हम बात करते रहे, लेकिन जब रोड सेफ्टी की बात आती है तो, तो मेरे दोनों सवालों का अगर आप जवाब देना चाहें Doctor MC Mishra.
मेरे ख्याल से उत्तर तो पहले आ गया है जो हमने चर्चा शुरू से की है कि बचाव कैसे कर सकते हैं और हमारे जो Highways हैं, जो नए मार्ग बन रहे हैं, उनमें क्यों हादसे अधिक होते हैं, क्योंकि स्पीड बहुत होती है। स्पीड थ्रिल्स, स्पीड किल्स, ये कहावत है अंग्रेजी की। और लोग शराब पी के भी गाड़ी चलाते हैं, लोग ट्रक वाले हैं, वो 18-18 घंटे ड्राइव कर रहे हैं।
नहीं, मेरा जो सवाल था कि जितने प्रपोर्शन में Highways हैं भारत में, उसी प्रमोशन में उसके अलोंग द हाईवे TraumaCentre.
मैं वही आ रहा हूँ। इसीलिए TraumaCentre हर, हर 50 किलोमीटर पर तो बन नहीं सकता।
हाँ जी,
TraumaCentre इज़ महँगा सौदा है, तो ऐसे हर 50 किलोमीटर पर और दो मरीजों रोगियों के लिए तो आप नहीं बनाएँगे TraumaCentre. तो TraumaCentre तो बने हुए हैं आपके मेडिकल कॉलेज करीबी हैं वो।
या उनके करीब हो, या क्योंकि कैसे आप एक एक घंटे में वो जो GoldenHour है उस एक घंटे में कैसे मरीज को अ, अ, उस हॉस्पिटल तक लेकर जाएँगे?
Pre hospital pre hospital ambulance service अच्छी होनी चाहिए उसके लिए। उसके लिए हर जगह TraumaCentre की आवश्यकता नहीं है।
जी।
अ, इतना इससे खर्चीला सौदा है ये, हर जगह TraumaCentre बनाना। वो ना इतने साधन है और ना उसका कोई लॉजिक है उसका।
और हर डिस्ट्रिक्ट में, डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करें तो डिस्ट्रिक्ट वाइज,
डिस्ट्रिक्ट में अब तो लगभग हर डिस्ट्रिक्ट में या तो जिला अस्पताल है या फिर मेडिकल कॉलेज है, कोई निजी मेडिकल कॉलेज है, सरकार का मेडिकल।
और वो इक्विपमेंट है, इक्विप्ड है इससे कि ट्रॉमा इंजरीज को वो टैकल कर सके?
बिल्कुल बिल्कुल सब जगह है ये, बिल्कुल सुविधा है हर एक। अब तो मेडिकल हर मेडिकल कॉलेज में सीटी स्कैन भी होता है, एमआरआई भी होता है, एक्सरे भी होते हैं, हर तरह की सुविधा है, फैकल्टी भी है जो इन रोगियों को देख सकती है। केवल उन तक पहुँचाने की बात है, वो उसको और ठीक करने की आवश्यकता है कि एम्बुलेंस प्री हॉस्पिटल जो एम्बुलेंस सर्विस है वो सक्षम होनी चाहिए। I think वो सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा है, क्योंकि हर 50-100 किलोमीटर पे आप नहीं बना सकते लेवल वन TraumaCentre जिसमें सारी
तो कैसे पहुंचेगा मरीज? 100 किलोमीटर में भी अगर नहीं होगा अगर, तो कैसे मरीज एक घंटे में कैसे पहुँच जाएगा?
नहीं, नहीं है और फिर पहुँचना है तो इसीलिए जो अ, मैंने बताया शुरू में कि उन्होंने हेलीकॉप्टर की भी बात की है, तो वो उसके लिए भी हम लोग देखते हैं कितने वर्षों में ये पूरा होगा। अ, लेकिन हाँ, ये एक बड़ा प्रश्न है जो आपने किया है कि भाई कितना शीघ्र शीघ्रातिशीघ्र
जो GoldenHour एक घंटा है, उसमें आप मरीज को कैसे TraumaCentre तक लेकर जाएँगे अगर डिस्टेंस बहुत ज्यादा है तो?
नहीं, उसमें तो अधिकतर अभी तो अधिकतर लोग नहीं आ पाते उस GoldenHour
जी, तो वो अ, जो
और अभी मुझे नहीं लगता कि हम आ पाएँगे अभी। और अ, उसके लिए तो लोगों को में भी जागरूकता चाहिए और पहले तो बचाव के लिए जागरूकता चाहिए, फिर अगर हो जाए तो लोगों को मतलब जल्दी से जल्दी पहुंचाएँ वो जो भी क्लोजेस्ट फैसिलिटी हो Health केयर वहाँ पे पहुंचाएँ।
जी।
और ऐसा नहीं है कि पहुँचा नहीं सकते, बिल्कुल पहुँचा सकते हैं। जैसे आपने भी कहा ज़्यादातर सड़क हादसे में जो गंभीर होते हैं वो हाईवे पे होते हैं और हाईवे के नज़दीक कुछ ना कुछ तो होता ही है। कहीं कोई शहर है वहाँ पे कोई ना कोई मेडिकल कॉलेज होगा, बड़ा अस्पताल होगा, निजी अस्पताल होगा और हर अस्पताल को ये मैंडेट है कि वो मान लीजिए नहीं भी लोग अगर अफोर्ड कर पा रहे हैं तो वो उप-, प्राथमिक उपचार तो करेंगे उसका, बाद में उसको रेफर करेंगे कहीं सरकारी अस्पताल में, क्योंकि ज़्यादातर जो ट्रॉमा से अफेक्ट होते हैं वो मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास, पुअर जो सेक्शन हमारी सोसाइटी का, काफ़ी लोग उनमें से होते हैं जो निजी अस्पतालों में उपचार नहीं करा सकते, बहुत महंगा होता है।
जी।
तो वो पहले जैसे बॉम्ब ब्लास्ट में भी हम हमने देखा था दिल्ली में, जो रोगी थे वो कोई मैक्स भी चला गया, कोई गंगाराम भी चला गया, लेकिन उन्होंने उपचार किया, प्राथमिक उपचार किया, उसके बाद दूसरे दिन उनको सरकारी अस्पताल में रेफर कर दिया। तो ठीक है, ये सिस्टम भी काम करता है। और लेकिन हाँ, अभी इसमें बहुत कुछ किया जाना बाकी है और लोगों में जागरूकता खुद भी लानी पड़ेगी। आजकल मैं देख रहा हूँ एक एफएम चैनल पे भी इसका काफ़ी अभियान चल रहा है, एवरी लाइट every every life matters करके, उस पर भी चल रहा है।
जी।
दूसरे दैनिक जागरण ने भी ये सड़क हादसों के बारे में काफ़ी जागरूकता की है। हरियाणा सरकार भी इसमें, जैसे मैं अभी गुड़गांव में रहता हूँ तो काफ़ी इस पर हरियाणा सरकार के मंत्री लोगों ने शपथ अभी दो तीन दिन पहले शपथ ली है सबने, बचाव, सड़क हादसों में बचाव के लिए। तो ये सब भी करना पड़ेगा, बिल्कुल ठीक आप कह रही हैं, लेकिन जितना अवेयरनेस तो जितनी भी हो जाए उतनी कम है आ, इसके लिए। लेकिन मैं यही फिर दोहराऊंगा कि चूंकि हमारे यहाँ बहत्तर फीसदी वाहन हमारी सड़कों पे दोपहिया हैं, उस पर बैठने वाले कम से कम हेलमेट लगा लें और हेलमेट बांध लें।
जी।
काफी जो हेड इंजरीज हैं उसमें बचाव अब उनका हो जाएगा लोगों का।
जी, तो बहुत बहुत शुक्रिया Dr. MC Misra. कई पहलुओं पर आपने बात की, आपने बात की कि किस तरह से जीडीपी पर असर डाल रहा है, किस तरह से ये हार्ट डिजीज या कैंसर के रोगी हैं उनसे भी ज्यादा मौतें सड़क हादसों में लोगों की होती हैं, और जो उम्र आपने बताई कि यंग लोगों की ज्यादा हो रही है, और अगर हम डेटा देखें तो वो ये बताते हैं कि किस तरह से जो Highways हैं, जितनी भी हमारे देश में सड़कें हैं, उसके मुकाबले में जो Highways हैं वहां मौतों का जो प्रतिशत है वो ज्यादा है। एक घंटा जो GoldenHour हम कहते हैं कि उसमें मरीज को Doctor तक पहुंचना जरूरी है, TraumaCentre तक पहुंचना जरूरी है, और ये कोशिश होनी चाहिए। आप जो आपने इस चर्चा में निकल कर आया कि सिर्फ पंद्रह से बीस प्रतिशत ही हैं जो एम्बुलेंस से आते हैं, यानी अस्सी से पचासी प्रतिशत जो है उनको वो खुद आते हैं, वो एम्बुलेंस के थ्रू उनको नहीं लाया लाया जा सकता। तो और तो कहीं ना कहीं Health इंफ्रास्ट्रक्चर में जो गैप है ये उसकी तरफ इशारा करते हैं। इमीडिएट जो रिस्पॉन्स मिलना चाहिए किसी इंजरी का, किसी हादसे का जब होता है, तो जाहिर तौर पर Health इंफ्रास्ट्रक्चर में बढ़ोतरी की जरूरत है ताकि वो GoldenHour जिस तरीके से कहते हैं कि एक घंटे के भीतर जो मरीज को उपचार मिलना चाहिए, डायग्नोसिस उसका होना चाहिए, उसकी, उसकी उसको बचाया जा सकता है आ, मौत के मुंह से, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसके लिए जरूरी है कि आसपास हॉस्पिटल हो ताकि उतनी दूरी वो तय कर सके और उसको उपचार मिल सके। बहुत बहुत शुक्रिया इस कार्यक्रम का हिस्सा बनने के लिए। और मुझे लगता है ये विषय इतना महत्वपूर्ण है कि इस पर जितनी चर्चा की जाए उतनी कम है। और ये चर्चा जो हमने की और आपने इसमें जो आपने हमें जानकारी दी उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और जाहिर तौर पर रोड सेफ्टी तो बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू है, लेकिन इसके विषय में जागरूकता, अवेयरनेस लाई जाए, लोगों में एग्रेसिव लेवल पर कैंपेन होने की जरूरत है, ताकि नियम तो बन जाते हैं लेकिन हो सकता है नियमों के बारे में लोगों की जो इम्प्लीमेंटेशन लेवल होता है एक तो कि वो किस तरह से उसको लागू कर रहे हैं, अपने जीवन में उतार रहे हैं, उसमें कमी दिखती है। शायद यही वजह है कि हादसे इतने ज्यादा हमारी सड़कों पर देखने को मिलते हैं। तो शुक्रिया इस कार्यक्रम का हिस्सा बनने के लिए, हमारे व्यूअर्स को लगातार सुरक्षा से जुड़ी और Health से जुड़ी, स्वास्थ्य से जुड़ी जानकारी देने के लिए। Doctor MC Mishra, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद, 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 धन्यवाद।
धन्यवाद।